नमस्कार, मैं हूं पीयूष शर्मा और आप देख रहे हैं next9newspoliticalbyte। तो देखिए, गुजरात के चुनाव बहुत ही नजदीक है, नवंबर आने वाला है, यानी कि कल से नवंबर स्टार्ट हो रहा है। तो अब नवंबर में कभी भी देखिए उसके घोषणा हो सकती है कि गुजरात के चुनाव कब हो सकते हैं। लेकिन सारी की सारी पार्टियां कांग्रेस को छोड़कर सब सब देखिए हर कोई अपने उम्मीदवार उतार रहा है, आ, लिस्ट जारी कर रहा है, आ, रैलियां पर रैलियां हो रही है। के-, arvind kejriwal की रैली भी देखिए आज है। तो यहाँ पे देखिए गुजरात में हर देखिए भरकस भरसक प्रयास कर रहे हैं कि एक ना एक सीट तो देखिए वो ले ही आए। arvind kejriwal देखिए अगर एग्जिट पोल से माने तो arvind kejriwal को 10 से 15 की सीटों के बीच में हर कोई बता रहा है। लेकिन बीच में अगर बात करूं अभी जो, अ, एग्जिट पोल्स आए थे, जब पहले के 3-4 एग्जिट पोल्स आए थे, उसके बाद जो एग्जिट पोल आए हैं उसमें देखिए arvind kejriwal को 40 से 45 सीटों की बढ़त दिखाई जा रही है। अ, लेकिन अब गुजरात की जनता क्या क्या माहौल है वो भी जानेंगे। साथ में हमारे जो सहयोगी जुड़ चुके हैं शाजेब, शाजेब से हम जानेंगे कि आखिर मुद्दा है क्या गुजरात का, गुजरात में असल में राजनीति हो किस किस के बीच में रही है, arvind kejriwal की पार्टी वर्सेस कांग्रेस हो रही है या फिर आप वर्सेस कांग्रेस हो रहा है। शाजेब मुझे बताइए कि यहाँ पे जो पूरा का पूरा समीकरण बन रहा है वो आखिरकार है क्या, arvind kejriwal वर्सेस कांग्रेस है या बीजेपी वर्सेस कांग्रेस वहां पे?
देखिए, जो वर्चस्व अभी गुजरात में बना हुआ है पीयूष, वो ये है कि arvind kejriwal वर्सेस बीजेपी।
हम्म।
लेकिन अ, अगर अ, आप जमीनी स्तर पर देखें तो ये लड़ाई arvind kejriwal और भाजपा की नहीं है, क्योंकि अगर आप पुरानी सियासत देखेंगे, दिल्ली विधानसभा देखेंगे जी।
नहीं, लेकिन एक मिनट, अगर आप बोल रहे हैं कि भाजपा की लड़ाई नहीं है तो arvind kejriwal बार-बार Modi और शाह को क्यों कटघरे में रखते हैं?
देखिए, वो टारगेट है कि उस वोट बैंक को अ, साधना है, लेकिन वहां पर अ, सेंधमारी करना मुश्किल है पीयूष, क्योंकि आप देखिए कि arvind kejriwal ने दिल्ली विधानसभा में किसका वोट काटा, कांग्रेस का काटा।
हम्म, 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 बिल्कुल।
पंजाब में किसको ध्वस्त किया, कांग्रेस को ध्वस्त किया।
हम्म,
तो अब आप कैसे देखिए, जहां जो पार्टी 27 साल से काबिज है, गुजरात की जनता ने अपने ऊपर अ, जिसको इख्तियार करके रखा है, तो जरूर उस पार्टी में कुछ दम है, उस पार्टी ने उस क्षेत्र के लोगों के लिए कुछ किया है।
हम्म, हम्म। नहीं तो आप अगर इनडायरेक्टली बोलना चाह रहे हैं तो आम आदमी पार्टी वर्सेस कांग्रेस है या बीजेपी का तो सवाल ही नहीं, क्योंकि बीजेपी का जो कोर वोटर है अगर बात करें तो वो हिंदुत्व वाला कोर वोटर है और ज्यादातर बिजनेसमैन जो है वो बीजेपी को सपोर्ट करते हैं गुजरात में, गुजरात में।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, जी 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 व्यापारी व्यापारी जी।
लेकिन दिल्ली की बात बिल्कुल उल-, उलट है, क्योंकि हर कोई यहाँ पे दिल्ली मॉडल की बात करता है, कोई भी गुजरात मॉडल की बात करता ही नहीं। तो गुजरात मॉडल पे आपका क्या कहना है?
देखिए, गुजरात मॉडल ही सबसे पहले देखिए, गुजरात मॉडल के बिना पर ही प्रधानमंत्री narendra modi प्रधानमंत्री बने हैं।
हम्म, बिल्कुल।
तो जनता किसको सराह रही है ये बताने की जरूरत नहीं है। जनता ने गुजरात मॉडल को सराहा है तब जाकर के कि देखिए केंद्र में सरकार बनी है बीजेपी की।
हम्म,
तो दिल्ली मॉडल की जहां तक बात है कि दिल्ली में देखिए arvind kejriwal अस्पताल को लेकर के अच्छे काम कर रहे हैं, उसके बाद आप देखिए शिक्षा को लेकर के अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन आ, कुछ ऐसी जगह पर arvind kejriwal की रणनीति जो है वो दावकारी नजर आ जाती है।
हम्म। हम्म।
गुजरात में अगर आप जाएंगे तो गुजरात में जो मॉडल है वो काफी ज्यादा सटीक है और देश की जनता ने उसे सराहा है और देश की जनता को शायद अभी दिल्ली का मॉडल उस तरीके से समझ में नहीं आ रहा है जिस तरीके से गुजरात के मॉडल को जनता ने एक्सेप्ट किया है।
नहीं देखिए, गुजरात के मॉडल को पूरे भारत ने एक्सेप्ट कर लिया है, लेकिन दिल्ली का मॉडल देखिए दिल्ली वालों को भी खटक रहा है। हमने आपके लिए देखिए दो चार पहले रिपोर्ट्स लाए थे जिसमें दिल्ली वालों का हमने नजरिया जाना था, हमारे चैनल पे अपलोडेड है वो वीडियोस, आप देख सकते हैं कि उसमें कि दिल्ली वाले असल में के-, Kejriwal के दिल्ली मॉडल पर क्या बोलते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तब तक आप देखते रहिए next9newspoliticalbyte।